cirkus cirkus बिल्कुल एक नॉर्मल cirkus की तरह थी, बिना सर पैर के बस चली जा रही थी, चली जा रही थी, चली जा रही थी। सिर्फ अच्छाई थी तो ये थी कि उन्होंने अपने वर्कर्स को काम दिलाने के लिए ये मूवी बनाई जब किसी के पास कोई काम नहीं था, और इन्हें लगा कि हमारे पास भी कोई काम नहीं है तभी हम ये मूवी देखने जाएंगे। हर बार जो मैं अलग अलग पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट बताता हूँ ना, वो इस बार मैं नहीं बताने वाला हूँ, क्योंकि इसमें पॉजिटिव पॉइंट है ही नहीं। सिर्फ एक ही चीज है, वही सिर्फ पॉजिटिव है, बाकी इस फिल्म में कुछ भी अच्छा देखने लायक है ही नहीं। आंखों को दर्द होगा फर्स्ट हाफ में तो बहुत ज्यादा, और ऐसी दर्द भरी चीज rohit shetty ने बनाई है, ये मुझे यकीन नहीं हो रहा है। देखो, फिल्म बर्बाद इसलिए नहीं थी क्योंकि उसकी परफॉर्मेंस बेकार थी, बर्बाद इसलिए थी क्योंकि स्क्रिप्ट स्टोरी कुछ थी ही नहीं, घिसी पिटी चीज ही थी, और बस एक मॉरल को समझाने के लिए इन्होंने पूरी एक फिल्म बना डाली जिसमें कोई सर पैर ही नहीं है। और मुझे एक चीज अभी भी समझ में नहीं आती है कि rohit shetty को अनाथों से क्या ऑब्सेशन है भाई। और एकदम लास्ट में जो गोलमाल का कनेक्शन है ना, वो तो इतना वाहियात है, और वो जो डायलॉग मारता है ना वो गोलमाल, वो तो इतनी बकवास। इसे कनेक्शन नहीं बोलते हैं, इसे रायता फैलाना कहते हैं, जो तुम कभी समेट नहीं पाओगे। और भाई ऐसे फैलाए हुए रायते हमें मत दिखाओ, नहीं देखना है हमें। अच्छा खासा स्पाई यूनिवर्स, कॉप यूनिवर्स बन रहा है, ऐसे जबरदस्ती क्यों गोलमाल का यूनिवर्स बनाने की कोशिश कर रहे हो। और अगर सच बोलूँ ना तो ये जो सपोर्टिंग कास्ट है, इनका सबका नाम डुबोने वाली है ये फिल्म। इतनी अच्छी परफॉर्मेंस पर इतने बेकार कैरेक्टर जिनका कोई मतलब ही नहीं है। चलो सबसे अच्छी चीज जो थी ना वो बताता हूँ। सिर्फ एक ही इंसान जिसकी परफॉर्मेंस लग रही थी कि भाई कोई कॉमेडी फिल्म देखने आए हम, वो था सिद्धार्थ जाधव। उनकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी थी कि उस परफॉर्मेंस को देख के लग रहा था कि ये Golmaal Universe है। जो परफॉर्मेंस उन्होंने गोलमाल फन अनलिमिटेड में दी थी, बस वैसे ही परफॉर्मेंस थी इसमें भी। देखो थिएटर में देखने जाना है या नहीं जाना है वो तो डिसाइड कर ही लो अपने आप, क्योंकि फिल्म भले ही बेकार हो पर जिस वजह से बनी है वो वजह बहुत अच्छी है। एक तो इसका मॉरल और दूसरा कि इन्होंने कोविड में भी अपने टीम को काम दिलवाया। तो ओवरऑल ये परफेक्ट एंटरटेनर तो नहीं है, पर ठीक है, काम चला हुआ है। अगर बोर हो रहे हो तो कुछ देख सकते हो, पर उसके बाद की गारंटी नहीं है कि ज्यादा बोर ना हो जाओ और कहीं सो ही ना जाओ। और पता है पहली बार Ranveer Singh ने अपनी एनर्जी साइड में रख के बिना ओवर एक्टिंग के परफॉर्मेंस दी है, जो कि हमें अच्छा लगा, हम खुश हुए। बाकी सारे कैरेक्टर के बारे में बात करके कोई मतलब है नहीं क्योंकि सब बेवजह ही थे। और सबसे ज्यादा वाहियात और गुस्सा दिलाने वाला कैरेक्टर सिर्फ एक ही था जो बेवजह था, जिसकी वजह से ये पूरी की पूरी बकवास चली, मुरली शर्मा का कैरेक्टर। इसे स्टार्टिंग में देख के ऐसा लगा कि वैकुंठपुरमुलो से कोई सीन चुराया हो। अगर नहीं जानते उस फिल्म को तो शहजादा जिसका रीमेक है वो। और ये रिव्यू कैसा लगा, क्या है आपके विचार, वो मुझे कमेंट डाउन करके बताना जरूर। तो भाई मैं तो चला ग्लास ऑनियन देखने, और बाकी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कर लेना।